देखो, मूवी ऐसी होनी चीह है, जो दिल को छूले, फिर वो चाहे बिग बजट हो, स्मॉल बजट हो, तीन घंटे की हो, या बीस मिनिट की, उससे ज्यादा कोई फरक नहीं पड़ता, कभी-कभी, दस बीस मिनिट वारी पिक्चर्स हमनों को ऐसा एक्सपिरिंस दे देती है, क्योंकि ये सारी मूवी यूट्यूब एकदम फ्री में अवेलिबल है, मैं हर एक मूवी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल होंगी, बट एक डिस्क्लेमर, आप जब भी एक मूवी देखोगे, प्लीज मेक शूर आप नीचे कमेंस ना वड़े, क्योंकि आप जब क ये सब एकदम सपना सा लगता है, हर वो चीज जो आज हमको एकदम फ्री में मिल रही है, जिसके हम कदर नहीं करते, वो इस सीरीज में उसके लिए पैसे चुकाने पड़ रहे है, और अगर पुछ फ्री में अवेलेबल है, तो वो बस एक चीज है, कार्बिन, हर जगा पल् ये मुवी एक स्लाप उन दफेस है, हर इंसान के लिए और इसमें बताया, अभी मौका है, कुछ कर सकते हो तो कर लो, सेवार मादर ओथ, वरना बहुत ज्यादा लेठ हो जाएगा, नेक्स मुवी है कांदे पोवे, कांदे पोवे एक ऐसा ट्रडिशन है, जो यूजली और लड़की और लड़की जब अकेले बात करने जाते है, तो लड़की उसकी job के बार में, उसकी life के बार में बताती है, जिससे हमें ये पता चलता है, कि लड़का और लड़की के लाइफस्टाइल एक पूरी तरह से अलग है, दोनों opposites है, हार जीत का फैसला तब होता है जब आप कोशिश करने के लिए अपका पहला कदम उठाते हैं हार की डर से अगर आप अपना फर्स टिप लोगे नहीं तो जीत के बाद जो साटिस्फाक्शन है वो आप कभी मैसुस नहीं कर पाओगी ये गहरी बात एकदम लाइटली और अच्छे वे में बताया है कांदे पोहे में मैं बात कर रही हूँ अहिल्या ये नाम की मूवी की सो कहानी शुरू तब होती है जब एक इंस्पेक्टर एक कपल के घर पे जाता है एक मिसिंग लड़की की तलाश करने अब ये कपल के बार में कुछ चीज़े बहुत व्यर्ड है एक तो इन दोनों के बीच में एज गाप बहुत ज्यादा है इनके शेल्फ पे कुछ अजीबोगरी डॉल्स पाई जाती है जिन पे चेहरे बने हुए होते है जब वो मिसिंग लड़की की फोटो लेके वहाँ पे जाता है तब इनस्पेक्टर ये भी देखता है कि वो मिसिंग लड़की की भी डॉल वहाँ पे मौझूद है अब आगे क्या होता है ये जाने के लिए आप अहीलिया देखिए बस यही कहानी है siblings की ये इस कहानी में दो बहने अपने पिताजी और अपनी दादी के साथ रहते है इनके डाट 18 मेनों से वेंटिलेटर पे हैं कोमा में है ये दोनों बहने कुछ ना कुछ ना कुछ करके घर संबाल रही है और they are trying to make the ends meet but they are failing miserably ऐसे टाइम कभी-कभी कुछ ऐसे फैसले करने पड़ते हैं जो बहुत मुश्किल होते हैं और ऐसा ही एक फैसला किया गया है siblings में अगली movie है चुरी जब एक पत्नी को अपने पती के extra mental affair के बार में पता चलता है तब वो उस लड़की के घर पे जाके ऐसी कुछ arrangement की मांग करती है जिसे देखके आप शौक होने वाले हो ये कहानी में बिना हाथ लगाए पती के मुँपे थपड माने का थाम बहुत अच्छी जिग की है एक partner एक companion की ज़रूरत हर किसी को ती है फिर चाहे वो जवान हो या बुड़ा साथी, एक साथी के बिना जिन्देगी काटना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है ये ही कहानी है पुराना प्यार, इस मूवी की री मैजजिस को उतनी इज़द देनी चाहे जितने की पहले शादी को ये एक पूरी कहानी का थीम है ये एक ऐसी कपल की कहानी है जिसकी अभी-भी सगाई फिक्स हुई होती है लोग बाते करते रहते हैं तब लड़की-लड़के से ऐसी दो चीजे बताती है जिससे सुनके लड़का एकदम शॉक्त हो जाता है लेकिन पूरा सच जानने के बाद भी लड़का उस लड़की को पूरी तल से एकसेप्ट करता है और बो लोग दोनों लाइफ में आगे बढ़ जाते हैं हर कोई गलतिया करता है लेकिन उससे उपर उठकर हमें अपनी लाइफ जीरी चाहिए यह एकदम लाइट वे में और अच्छी तरीके से बताया है टू थेंक्स में अगर आपने सारी मुवी जाके देख ली है तो मुझे बताना आपको कैसी लगी और अगर इसका पार्टू देखना चाते हो तो नीचे लिखो मैं इसका पार्टू बना दूँगी लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना मैं अगले वीडियो में मिलोंगी बाई